नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दजलेबी में दोस्तों आज के समयत पूर्ण वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि तीतर मीट खाने के क्या फायदे होते हैं जी हाँ दोस्तों सरकार द्वारा तीतर के मीट को प्रमोट भी किया जा रहा है बहुत सारे ग्राम तीतर का मीट हमें क्यों खाना चाहिए क्यों यह फायदे मंद होता है दोस्तों इसका सबसे पहला फायदा यह होता है कि तीतर का मीट जो होता बहुत ही सौफ्ट होता है इसमें प्रोटीन की अच्छी मात्रा पाई जाती है यानि कि यदि आपके सरीर में प्रोटीन की कमी ह तो आप इसका सेवन अच्छे से करिए दोस्तों मसल्स बनाने में बहुत ही जबरदस्त होता है तीतर का मीट सब्ता में अगर आप इसे दो बार खाते हैं लगातार दो से तीन महीना तो फर्क आप नहीं दूसरे लोग बताएंगे आपको कि ये कितना जबरदस्त है दोस्तों इसके अलावा तीतर के मीट का जो दूसरा फायदा है वो होता है इसकिन के लिए अगर आप इसकिन सम्बंदी किसी भी बीमारी से परिशान है तो आपको तीतर के मीट का सेवन जरूर करना चाहिए इसकिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को पूरी तरीके से समाप्त कर देगा जी हाँ दोस्तों आपको कोई आउटर प्रोड़क्ट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी चहरे पे चहरे पे किसी भी तरह की कोई क्रीम लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप तीतर मीट का सेवन करते हैं तो इससे आपकी स्किन में गजब का गलो रहेगा गजब का उभार रहेगा गजब का बांसीनेस रहेगा तो इसकिन में गलो लाने के लिए भी आप तीतर के मीट का सेवन कर सकते हैं दोस्तो इसके अलावा दोस्तों तीसरा फायदा होता है सरीर को बलवान बनाने में जी हाँ अगर आप चाहते हैं कि आपकी मसल्स मजबूत हों, स्टॉंग हों आपकी जंगा मजबूत हो, आपके हाथ बलिष्ट हो, आपकी जॉलाइन चिजल हो तो इसके लिए आपको तीतर का मीट जरूर खाना चाहिए, तीतर के मीट में प्रोटीन परसेंटेज इतना जबरदस्त होता है और ये सरीर में इतनी आसानी से प्रवेश कर जाता है कि आपकी सरीर बहुत ही कम समय में ट्रांसफॉर्म हो जाता है आप काफी बलवान दिखने लगते हैं, मजबूत दिखने लगते हैं, मसल्स उभर के आजाती हैं तो इसलिए दोस्तो तीतर के मीट का सेवन जरूर करिए चिकन की अपेक्षा, मटन की अपेक्षा, फिश की अपेक्षा ये जञादा बहतर और ज़्यादा अच्छा है थोड़ा कॉस्टली जरूर है लेकिन अच्छा जरूर है तो दोस्तों बलवान बनाने में बहुत ही फाइदे मंद है इसके अलावा दोस्तों चौथा फाइदा होता है खास्तार से पुर्शों के लिए जिनें नसों की कमजूरी हो गई है जी हां अक्सर नसी इस्तिल हो जाती है गलत कार्य करते करते तो नसों को बहतर करने के लिए नसों में ब्लड के सर्कुलेशन को तीवर करने के लिए तीतर कमीट बहुत अच्छा है तीतर कमीट करते हैं तो इसे आपकी जो नसों में ब्लड सर्कुलेशन है बहुत फास्ट हो जाएगा आपको बहुत सारी जो भ किया जाए तो मात्र महीने भर के अंदर ही आपको रिजल्ट दिखना सुरू हो जाएगा इसके अलावा दोस्तों अन्तिम और सबसे महत्पूर्ण फायदा आपके बाल और आखों के लिए हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल काले घने बढ़ियां रहें और उसकी जड़ भी मंडी में जाएंगे मार्केट में जाएंगे तो मटन चिकन लेने के वजाए तीतर का मीट प्रफर करें यह ज्यादा फायदे मंद होगा थोड़ा क्वास्टली जरूर रहेगा लेकिन अच्छा रहेगा आपके स्वास्ते के लिए आज के लिए बस इतना ही यदि वीड